हाय नमस्कार दोस्तों। अरे यार वो केजरीवाल से चेक आया क्या? नहीं आया यार। बोलो उसको यार पैसे नहीं भिजवाए उसने, उसके गंजे को फ़ोन करो। क्या यार मैंने उसको मैप भिजवाने को बोला, उसने एयरपोर्ट भिजवा दिया यार। ये क्या बदतमीजी है। अच्छा पॉइंट्स क्या बोलने हैं वीडियो में? हाँ बिजली पानी और क्या, रोड स्कूल। यार तुम एक ही पॉइंट बुलवाते हो यार हर बार यार, कुछ नया तो लिख के लाओ। अच्छा काम नहीं करने देते, अबे कुछ नया तो लिख लो सालो। चलो देखता हूँ मैं बनाता हूँ कुछ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अक्षत, आप देख रहे हैं akshatnegi. आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं फॉरेंसिक अकाउंटिंग के बारे में, और हम आपसे बात मैं आपको बताने वाला हूँ, हम कोई नहीं है यहाँ पे, सिर्फ मैं अकेला हूँ, अकेले को एडिट करनी पड़ती है सब हरकतें। सो, आज की इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं कि fraud कैसे डिटेक्ट करें किसी भी बिजनेस में। चप्पल उतार देता हूँ ज़रा, चप्पल से चटक चटक आवाज़ आएगी ना तुम्हें, फिर तुम बोलोगे यार लो क्वालिटी वीडियो बनाता है। हाँ अब शायद अच्छी आएगी। सो, आज की इस वीडियो में बात करने वाले fraud कैसे डिटेक्ट करें। तो fraud डिटेक्ट करने के होते हैं चार तरीके किसी भी बिजनेस में। चार ही है ना? हाँ चार ही है। तो मैं चार तरीके बताऊंगा, और भी बहुत सारे तरीके होते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि मेरे को चार से ज़्यादा नहीं आते, मेरे को बहुत सारे आते हैं, पर मैं आज सिर्फ चार की बात करूँगा। तो शुरू करते हैं नंबर वन से। सो नंबर वन पे हमारे पास आ जाता है cash and cash equivalents. Balance sheet में होता है ना सबसे नीचे, सबसे नीचे बैलेंस शीट की सबसे नीचे देखना, ऊपर होता है लाइबिलिटीज, उसके नीचे होता है एसेट्स, एसेट्स में ऊपर होता है non current liability non current assets, और नीचे होता है करंट एसेट्स। करंट एसेट्स में होता है सबसे नीचे cash and cash equivalents, other current assets के नीचे। देखो मुझे पूरी बैलेंस शीट याद है, मैं आंख बंद करता हूँ ना मेरे को बैलेंस शीट दिखाई देती है, सपनों में बैलेंस शीट आती है। तुम्हारे लिए वीडियो बना रहा हूँ, फिर लाइक तुम करते नहीं हो, करो लाइक करो, शेयर करो, लोगों को बताओ ये हो रहा है यहाँ पे। तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स, अगर किसी बिजनेस के अंदर बहुत सारे कैश है, बहुत सारा कैश एंड कैश इक्विवेलेंट जमा हो रहा है काफ़ी सालों से, और वो कैश तुम्हें लगता है मटीरियल मटीरियलिटी के हिसाब से बहुत ज़्यादा है। For example total assets company के सौ करोड़ और उसमें से पचास करोड़ तो कंपनी के पास कैश ही है, तो कंपनी कर क्या रही है इतने कैश का अपने बैंक अकाउंट्स में? वहाँ पे खुल जानी चाहिए तुम्हारी ये वाली फॉरेंसिक आई, इसको मैं बोलता हूँ फॉरेंसिक आई, ये खुल जानी चाहिए। तुम्हें ऐसा लगना चाहिए यार इतने कैश का बिजनेस कर क्या रहा है। और कई बार पता है इसमें नीचे नोट्स टू अकाउंट्स में जाओ, वहाँ पे देखो, वहाँ पे एक तुम्हें बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ मिलेगी। हो सकता है जो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स हो ये किसी फॉरेन बैंक अकाउंट में पड़े हो, किसी ओवरसीज इंडिया के किसी बाहर के अकाउंट में पड़े हो, और बाहर के अकाउंट में जो पैसे पड़े होते हैं ना वो ज़्यादातर audit किए जाते हैं बाहर के ऑडिटर्स के द्वारा, और बाहर के ऑडिटर्स audit करके बोलते हैं कि जी हमने audit कर ली, यहाँ के ऑडिटर्स बोलते हैं अब जब उनने audit कर ली तो फिर हम क्यों audit करें। सत्यम में यही चीज़ हुई थी, सत्यम में जो पैसा था, सत्यम नहीं यार मैं कंपनी का नाम भूल गया, एक कंपनी थी मैं नाम भूल गया, मैं नाम मिलेगा तो नीचे डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, बट वहाँ पे सीन क्या हुआ कि कंपनी ने खूब सारा पैसा पैसा रखा हुआ था फॉरेन बैंक अकाउंट्स में, फॉरेन बैंक करंट अकाउंट्स में। अब वहाँ के ऑडिटर्स ने देख लिया, जांच भारत की जो भी वो करते हैं, उनको दो तीन वड़ा पाव खिला दिए होंगे कंपनी ने। तो वहाँ के लोगों ने बोला कि ठीक है जी, हो गया जो होना था। यहाँ के ऑडिटर्स के पास आई रिपोर्ट, यहाँ के ऑडिटर्स बोलते हैं यार उनने देख तो लिया, हम क्यों करें, उनने भी खा लिया होंगे दो तीन वड़ा पाव। तो जब कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स किसी किसी बिजनेस में बहुत ज़्यादा ही बढ़े, अच्छा इसका मतलब ये क्या है कि कैश नहीं होना चाहिए किसी बिजनेस में, कैश होना चाहिए पर इतना ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए कि पता चला तुम्हारे बिजनेस का आधा पार्ट, जो टोटल एसेट्स है उसका आधा पार्ट या फोर्टी परसेंट थर्टी परसेंट तुम्हारे सिर्फ कैश में ही पड़ा है। बहुत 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 बड़ा स्कैम हो सकता है तुम्हारे साथ। हो सकता है वो कंपनी के पास इतना कैश हो ही ना, वो झूठ झूठ बोल रही हो कि जी हमारे पास तो इतना सारा कैश है, अपनी पूरी ऐसे जेब में रखा कैश है, ठीक है। और ये सत्यम से काफ़ी ज़्यादा रिजेंबल करेगा तुम्हें केस, अगर तुम पूरी केस स्टडी पढ़ोगे तो सत्यम में ऐसे ही कुछ हो रहा था। तो पहला हमने देखा cash and cash equivalent, second हम देखते हैं, ओहो इसके बाद तो मेरे को पक्का जेल होने वाली है, बट फिर भी सेकेंड is goodwill. अब एक बहुत बड़े हमारे साहब हैं, मोटा भाई हमारे, मैं नाम तो नहीं लेना चाहूँगा अब, बट उनने कुछ पीछे बहुत सारी एक्विजिशंस की हैं। जब तुम कोई बिजनेस खरीदते हो तो तुम उस बिजनेस को उस बिजनेस के प्राइस पे नहीं खरीदते, तुम एक गुडविल दे के खरीदते हो। फॉर एग्जाम्पल, मेरा वड़ा पाव का ठेला था, मेरे पास सौ रुपये के एसेट्स थे और पचास रुपये की लाइबिलिटीज थी, तो मेरे पास नेट नेट कितने बचे, पचास रुपये। वड़ा पाव का ठेला मेरे को पचास रुपये में मिल जाना चाहिए था, पर मैं पचास रुपये का नहीं खरीदता, वो मैं खरीदता हूँ सत्तर रुपये का, because मुझे लगता है ये जो बीस रुपये है इसकी गुडविल की अमाउंट है, कि ये जो बीस रुपये मैं दे रहा हूँ ये इस वड़ा पाव के ठेले की इज्जत की है, कि इस वड़ा पाव के ठेले जो ये वड़ा पाव का ठेला चलाता है उस बंदे की इज्जत है, इसीलिए बीस रुपये मैं उसको एक्स्ट्रा दूंगा, तो सत्तर रुपये, तो बीस रुपये हो गई मेरी गुडविल। अब वो मेरी आएगी बैलेंस शीट पे, मेरी बैलेंस शीट का साइज़ बढ़ेगा, बैलेंस शीट का साइज़ बढ़ेगा। वो जो चार आंख वाले एनालिस्ट होते हैं ना, वो जो सत्तर सत्रह साल के सोलह साल के scam nineteen ninety two देख के कि जी हम भी एनालिस्ट टूंग डुंग do डुंग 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 do डुंग, वो देख के बोलेंगे जी कि ओहो बैलेंस शीट का साइज़ बढ़ रहा है, ओहो एसेट्स का साइज साइज़ बढ़ रहा है, ओहो हो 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 पैसे ही पैसे, नॉन करंट एसेट्स का साइज बढ़ रहा है, ओहो इसका मतलब कैपेक्स हो रहा है, बहुत बढ़िया। तुम्हें लगता है कैपेक्स हो रहा है, वहां पे गुडविल गुडविल आ रही है, और गुडविल छल है, शास्त्रों में कहा गया है कि गुडविल एक छल है। क्या गुडविल एक छल है? क्योंकि गुडविल कोई भी नहीं नाप सकता भाई, जो चीज़ है ही नहीं तुम उसको मेजर कैसे करोगे? अगर कोई चीज़ है तो उसको मेजर करने के लिए कुछ होना चाहिए ना, कुछ है ही नहीं, नीचे कुछ है ही नहीं, हवा है खाली। उस पर तुमने बोला हाँ जी हम तो बीस रुपये देंगे इसके, पर तुम बोलो कि यार हो सकता है तीस भी हो सकते थे, हो सकता है दस भी हो सकते थे। तो ये कंपनीज कब करती है? जब कंपनीज को लाना होता है I P O, तो जो मोटे सा आ, मोटा भाई है उनको लाना होगा किसी बिजनेस का अपना, हो सकता है वो धन धनाधन क्यों कर रहा हूँ यार मैं सब इंटरनेट पे। <laughs> तो हो सकता है उनको अपने किसी बिजनेस का, किसी सब बिजनेस का, हो सकता है उनको, हो सकता है रिटेल का, हो सकता है कि टेलीकॉम बिजनेस का, या हो सकता है किसी एक पर्टिकुलर बिजनेस का उनको I P O लाना हो। तो जब I P O लाना होता है ना, तो बुक का साइज़ देख के I P O आता है कि बुक का साइज़ जितना बड़ा होगा ना, I P O उतना ज़्यादा बम्पर होता है। और मोटा मोटा भाई का तो नाम भी बहुत ज़्यादा है, तो बम्पर तो हो गई। समझे कि नहीं समझे? नीचे जाओ, नोट्स टू अकाउंट्स एक चीज़ होती है, उसमें देखो टेंजिबल एसेट्स है कि इंटेंजिबल है। देखो पसीना भी आ रहा है, पंखा बंद करके वीडियो बना रहा हूँ, तुम लाइक तो करते नहीं, लाइक करो लाइक, नहीं तो मैं ना कैमरे में घुस के मुक्का मारूंगा। तो नीचे जाओ नोट्स टू अकाउंट्स में, वहाँ पे देखो, वहाँ पे लिखा होगा इंटेंजिबल एसेट। कौन चिल्ला रहा है रात के बारह बजे, किसको दिक्कत आ रही है? पता नहीं कैसे लोग रहते हैं आसपास मेरे। हाँ तो तो <laughs> सो नोट्स टू अकाउंट्स में जाओ, वहाँ पे इंटेंजिबल एसेट्स देखो। और अगर तुम्हें लगता है कि गुडविल बहुत ज़्यादा आ रही है, अब तुम ये देख सकते हो कि चलो ठीक है गुडविल ज़्यादा आ रही है, पर कुछ कुछ बिजनेसेस होते हैं जैसे मोटा भाई है, मोटा भाई के केस में उनके उनके केस में गुडविल चलने दी जा सकती है, because वो ऐसे बिजनेस एक्वायर कर रहे हैं, ऐसी चीज़ें कर रहे हैं जिनसे उनके बिजनेस में एडिशन होगा, वो अच्छे अच्छे बिजनेस एक्वायर कर रहे हैं। तो I don't have anything against बड़े, जो हमारे नहीं बड़े साहब तो ऊपर वाले हैं, वो तो उनके बारे में तो क्या ही कहें हम। <laughs> तो तो मोटा भाई जो कर रहे हैं वो जो भी कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं, मुझे मरना नहीं है, मैं इसलिए उनकी तारीफ़ ही करूँगा। पर वो जो एक्विजिशंस कर रहे हैं, but to to be really honest वो सब कुछ सही कर रहे हैं। पर कुछ बिजनेसेस ऐसे हैं, जैसे एक बिजनेस है क्वेस्ट कॉर्प, मेरे ख्याल से नाम नहीं लेना चाहिए था, बट उस बिजनेस ने फुटबॉल कम फुट, फुट, वो फुटबॉल टीम खरीद रखी है। भाई तुम्हारा बिजनेस है एच आर का, तुम खरीद रहे हो फुटबॉल क्लब, क्यों? मतलब I have a question why, the nation wants to know, India wants to know, क्यों भाई क्यों? आज तो कोट भी पहन के आ रहे हो, तो the nation wants to know कि क्या हो क्या रहा है। तो फुटबॉल कंपनी क्यों खरीद रहे हो, फुटबॉल क्लब क्यों खरीद रहे हो? तो ऐसे रबिश बिजनेस से दूर रहो जो उल्टी सीधे एक्विजिशंस कर रहे हैं ताकि सिर्फ बैलेंस शीट का साइज बढ़े, क्योंकि ये एक ना एक दिन बंद हो जाएंगे। चलो हम दूसरी की भी बात कर ली, अब तीसरा क्या था यार? चेक नहीं आएगा यार तुम, यार ये गलत बात है यार। ठीक है कोई बात नहीं, चलो चेक तो आया नहीं पर <laughs> तो सो हम तीसरे की बात करते हैं। तीसरा होता है सेल्स। अब देखो भाई, अकाउंटिंग को बोला जाता है डबल एंट्री सिस्टम। अकाउंटिंग में हम फॉलो करते हैं डबल एंट्री सिस्टम।
कोई भी ट्रांजैक्शन बिजनेस में होती है तो उसके होते हैं दो इम्पैक्ट। अब तुम सेल्स नकली दिखाओगे तो तुम्हें कुछ ना कुछ और नकली दिखाना पड़ेगा। अब या तो तुम क्रेडिटर्स नकली दिखाओगे, तुम बोलोगे कि जी हमारी तो क्रेडिट सेल्स हुई है, हमने उधार पे उधार पे माल बेचा है, माल मतलब सामान, सॉरी एन सी बी, सामान की बात कर रहा हूँ मैं, गुड्स की बात कर रहा हूँ। सो so, मेरे कहने का तात्पर्य ये है कि कवि ये कहना चाहते हैं कि अगर सेल्स होगी तो वो दो तरीके से हो सकती है, या तो क्रेडिट सेल्स होगी, उधार पे सामान बेच रहे हो, या कैश सेल होगी। अब अगर क्रेडिट सेल होती है किसी बिजनेस में तो क्रेडिट सेल का कॉन्सेप्ट क्या है कि तुम्हारे क्रेडिटर्स बढ़ जाएंगे। अब जब तुम्हारे क्रेडिटर्स बढ़ जाएंगे ना तो पता लगा सकते हो, या तुम्हारा कैश बढ़ जाएगा। अब जब तुम्हारा कैश बढ़ेगा तुम बोलोगे यार बिजनेस इतना कैश कर कर क्या रहा है, क्योंकि देखो ऐसा तो है नहीं कि बिजनेस के पास कैश आया, अब बिजनेस दिखा रहे जी हमने वो खरीद ली, क्या खरीद ली, बिल्डिंग खरीद ली हमने, तो लैंड खरीद ली। बंदे पूछेंगे नहीं एनालिस्ट वो जो आते हैं दो ऐसे चश्मे वश्मे लगा के कोट वोट पहन के आते हैं ना, वो इन्वेस्टर जो मीट्स होती हैं इन सब पे, कॉन्फ्रेंस कॉल्स पे, वो पूछेंगे सर आपकी बिल्डिंग है कहाँ पे, दिख तो नहीं रही, हमें तो नहीं दिख रही, कहाँ है? तो उनको क्या जवाब देंगे? तो इसलिए ज़्यादातर बिजनेसेस क्या करते हैं, अगर उनको सेल्स मैनिपुलेट करनी होती है तो वो दिखाते हैं कि हमने नकली कैश, हमने कैश सेल्स किया और कैश हमारे बैंक अकाउंट्स में पड़ा है, बैंक अकाउंट्स में पड़ा है जो कि फॉरेन बैंक अकाउंट्स है। अब फॉरेन बैंक अकाउंट्स में आ, का जो भी पूरा कॉन्सेप्ट है वो मैंने तुम्हें समझा दिया पहले ही। तो क्रेडिट सेल्स होगी। अब क्रेडिट सेल्स कैसे पहचाने कि क्या गेम चल रहा है वहाँ पे। अब कुछ बिजनेसेस होते हैं वहाँ पे ना क्रेडिट सेल्स तुम देखो कि दूध डेयरी प्रोडक्ट्स की कंपनी है और वहाँ पे तुम ये देख रहे हो कि जो क्रेडिटर डेज है, क्रेडिटर डेज क्या होता है, डेटर डेज, क्रेडिटर डेज का मतलब मैं बताता हूँ। डेटर डेज का मतलब तुम अपने जो जिनको तुमने उधार दे रखा है उनसे तुम कितने जल्दी पैसे एक्सट्रैक्ट कर पा रहे हो। तो फॉर एग्जांपल मेरे को एक बंदे को सौ रुपये देने, एक बंदे से सौ रुपये लेने, तो जिस बंदे से मेरे को सौ रुपये लेने हैं मैं उससे कितने दिन में ले पा रहा हूँ होता है मेरा डेटर डेज। जिस बंदे को मेरे को सौ रुपये देने हैं उसको मैं कितने दिन में दे पा रहा हूँ होता है मेरा क्रेडिटर डेज। अब मैं जितना जल्दी सामने वाले बंदे से पैसा लूँगा और जितना लेट मैं इस वाले बंदे को पैसे दूंगा, बीच का जो टाइम है उसमें तो मैं कैपेसिटी कमाऊंगा, उसमें तो मैं पैसे इन्वेस्ट करके और पैसे बनाऊंगा ना। पच्चीस दिन में पैसे डबल करने कि नहीं करने। तो अब एक दूध आ, से रिलेटेड ये जो डेयरी प्रोडक्ट्स होते हैं इससे रिलेटेड कंपनी है, वो क्या करती है, वो जी नब्बे नब्बे दिन में डेटर से पेमेंट ला रही है। मतलब तुम्हारे तुम अपने दूध वाले को नब्बे दिन के बाद बिल पे कर रहे हो, ऐसा हो सकता है कभी? तो वहीं पे खुल जानी चाहिए ये आँख, खुलनी चाहिए कि नहीं खुलनी चाहिए? यार लाइक कर दो यार, तुमने लाइक नहीं किया अभी तक, कि गलत बात है, अच्छी बात नहीं है मित्रों, तो लाइक करो पहले। तो मैं तीन पॉइंट बता दिए मैंने। पहला पॉइंट क्या था? पहला पॉइंट था cash and cash equivalence. Second point क्या था? गुडविल था। थर्ड पॉइंट क्या था? सेल्स था। चौथा पॉइंट क्या होता है? चौथा पॉइंट होता है तुम्हारा, यार अब दो पॉइंट है, दो पॉइंट में से मैं सोच रहा हूँ कौन सा बताऊँ। चलो तुम्हें बताते हैं audit फीस वाला, क्योंकि वो तुम्हारे ज़्यादा समझ में आएगा। इन्वेंट्री की बात मैं किसी और वीडियो में करूँगा, नेक्स्ट वीडियो में इन्वेंट्री पे बना दूंगा, वो वो थोड़ा ज़्यादा समय लेगा, इसको थोड़ा शॉर्ट एंड क्रिप्स रखते हैं, क्रिप्स, ठीक है। तो audit फीस का सीन ऐसा है कि यार audit फीस ना चढ़ावा है, चढ़ावा। जैसे तुम लोग मंदिर मंदिर में जाते हो और अगर कोई मस्जिद वगैरह जाता है या कोई गुरुद्वारे या कोई चर्च वगैरह जाता है, बुरा मत मानना, मैं सिर्फ एग्जांपल दे रहा हूँ। तो अगर तुम मंदिर में जैसे चढ़ावा चढ़ाते हो ना, वैसे ही ऑडिटर की फीस जाती है। audit क्या होती है? audit मतलब तुम्हारी बुक्स ऑफ अकाउंट जो बनी है उनको चेक करना कि उसमें सारी अकाउंटिंग एंट्री सही की है, तुमने टैक्स वैक्स सही से पे किया है, तुमने कोई घपला तो नहीं किया अकाउंट्स में। तो वो पकड़ने के लिए होते हैं ऑडिटर्स। ऑडिटर्स कौन होते हैं? ऑडिटर्स होते हैं चोर। ऑडिटर्स होते हैं चोर। मुझे कैसे पता है ऑडिटर चोर होते हैं? क्योंकि मैंने सीए छोड़ी है बीच में। यार सारे सीए नीचे आके लिखेंगे जितने भी सीए कर रहे हैं, गंदी गंदी गालियाँ पड़ेंगी मेरे को। पर और जो चोरी करते हैं ना उनका धर्म ईमान नहीं होता। तो ऑडिटर्स को तुम दो वड़ा पाव खिलाओ, वो तुम्हारा सारा सेटल कर देंगे, तुमने जो घपला किया होगा छुपा देंगे। अगर किसी बिजनेस में बहुत ज़्यादा audit फीस जा रही है, टंग डंग डंग टंग टंग डंग डंग डंग, स्कैम हो रहा है वहाँ पे। अब मैं एक एग्जांपल देता हूँ। एक बिजनेस है, दो कंपनी है, ठीक है, दोनों निफ्टी फिफ्टी की कंपनी है। पहली कंपनी का नाम है एल एन टी, उसका जो ऑडिटर है वही ऑडिटर है दूसरी कंपनी का। पर जो दूसरी कंपनी का ऑडिटर है ना, तो वो जो दूसरी कंपनी का ऑडिटर है, जिसे फॉर एग्जांपल नाम रखते हैं A B C and associates, auditor का नाम है, ठीक है, सी सी दो हज़ार अट्ठारह बैन, सॉरी, तो, तो L N T, sorry sorry तो एल एन टी का जो ऑडिटर है वही हमारी दूसरी कंपनी का ऑडिटर है। तो जो दूसरी कंपनी है ना वो same A B C and associate जो ऑडिटर है उनको फोर टाइम्स ज़्यादा audit फीस दे रही है। क्यों दे रही है? चढ़ावा जा रहा है पंडित जी को, पंडित जी को चढ़ावा जा रहा है, कुंडली मैनिपुलेट करनी है ना, शादी करानी है तो कुंडली तो मैनिपुलेट करानी पड़ेगी। क्या समझे? समझे कि नहीं समझे? समझे तो लाइक करो, नहीं समझे तो भी लाइक करो। अगर नहीं समझे, बिल्कुल कुछ भी नहीं समझे, जीरो परसेंट समझे तो डिसलाइक भी कर सकते हो। यूट्यूब के लाइक डिसलाइक एक ही है। कुछ लोग डिसलाइक करके जाते हैं, खुश हो जाते हैं कि जी हमने तो उसकी वीडियो डिसलाइक की। भाई मेरे या बहन, भाई वीडियो लाइक करो या डिसलाइक करो, वीडियो लाइक ही होती है, वीडियो पुश ही होती है। कमेंट करो, कुछ भी करो, तुम वीडियो देख रहे हो, तुमने वीडियो में प्रेस किया ना, हो गया बस, वो यूट्यूब को पता चल गया कि जी ये वीडियो अच्छी है, तो जाओ लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय। कौन बोला? मैं नहीं बोला, मैं तो कुछ बोला ही नहीं। चलो जय हिंद, बाय।
क्यों मुझसे दूर चला मेरा फितूर, क्यों मुझसे दूर चला मेरा फितूर।